हलो एवरीवन, वेलकुम बैक टू प्रानस्यों नममा, अगर आप भी ब्रेश्ट फिडिंग मदर हो और आपका ब्रेश्ट रूइख सप्लाई कम होता जा रहा है और आपको लगता है कि अब आपको अपना मिल्क सप्लाई बढ़ाने के लिए कुछ करना चाहिए या कुछ ऐ तो वीडियो पसंद आएगी तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है पहला जो ड्रिंक है वो गार्डन ग्रेस सीड्स या हलीम के बीज यह ब्राउन कलर के छोटे चोटे बीज होते हैं यह डिलीवरी के बाद नई मदर के लिए बहुत फायदे मंद होते हैं इस इसे लड्डू में डाल कर भी नई मदर को खिलाया जाता है इसका ड्रिंक कैसे बनाना है आज हम यह बताने वाले हैं एक ग्लास दूद में एक चमच हलेम के बीज को अच्छे से उबाल लीजिए जब अच्छे से उबल जाय तो उसमें मिसरी डाल कर थोड़ा ठंडा हो जा आपका हिमोगलोबिन बढ़ायागा इससे इसमें फाइवर बिटमिन और बहुत सारे न्यूट्रियंट भरपूर होते हैं तो आप इस ड्रिंक को जरूर ट्राइ कीजिए हलीम के बीज या गार्डन ग्रेश सीड्स दूसरा जो ड्रिंक है पॉपी सीड्स या खसकस के बीज का ड्रिंक आपको एक मक दूद में आधा चम्मच खसकस के बीज लेना है उससे डालकर अच्छे से उबलना है जब यह अच्छे से उबल जाए और आधा रह जाए तब इसमें मिस्री या फिर ड्राइड रेट्स पाउडर डालकर इससे जब हलका ठंडा हो जाए तब आप इसे पी लीजिए लेस के बीच भी नेच्रल गलॉक्टागॉख से है मतलब यह ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई को बहुत अच्छे से बढ़ाते हैं और पॉपी सीट्स आपकी हेल्थ रिकवरी में भी आपको बहुत अच्छे से मदद करते हैं ब्रेस्ट मिल्क सप्लाई भी और आपके बॉडी में जो भी रीकवरी होनी है उनमें भी यह ट्रिंक आपको बहुत हेल्प करने वाला है, अगर आपको ऐसे किसी और त्रिंक के बारे में पता है, इससे ब्रेश्ट मिल्क सपलाई अच्छे से बढ़ता है, तो जरूर कमेंड़ में बताईएगा, ताकि किसी और जरूरत मन मदर को नई मदर को इन ड्रिंस के बारे में पता चल सके ताकि वो अपना ब्रेश्ट मुलक सप्लाई बढ़ा सके अगर वीडियो हेल्ट फुल रहेगी आपके लिए नॉलेज फुल रहेगी तो प्लेज वीडियो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा टैंक यू